बहुत मुझे का नूडल्स मने आप जरू टिकन है जो आप बरियानी में एकसर आप बाइर से बरियानी वगारा मंगवाते हैं और आपको वो चिकन खाई नी डाती पर देते हैं तो उस टिकन को आपको वेस्ट नहीं करना हम आपको आज एक एस की रेस्पी बताने जा रहे है तो इस टिकन को हमने इस तरह कर दिया है और फिर इस टिकन को जड़ा हम स्पाइसी करेंगे तो हमारी ये बनेंगे स्पाइसी कनौर नूडल्स तो चले चलते हैं अपनी रेस्पी स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम इस टिकन को तड़का लगाएंगे मसाले के साथ पहले हम और उ DD दाल देंगे डीव हमने चिकन इसके अंदर संदाइं है फन्डी चिकना में ह हैं फिर टिकन आइड हे बहुत कम जाएंगे कहना जाये जिए झालर worked प्लमिदिन ईहाए नोडल यहाए कर जाना शारी तुटरो सब्सक्तर नारिस इमाने मिद्स को अवाम दूधेखा दया लाएम उनारिस आपको डिलेस अवसमता कूर तो एक रहा खिंवारी नहीं प्लमिदन तो इसमें लाएम है कि अपनी हुंता सब्सक्तिखी को नोड़ी के नई पानी डाल तोड़ी तो तो नियुक्स हो जाएि ताव पानी डाल देना हुआ है blending जो कहल धुतारर थोड़ा है फ़सी इंदर रिमके नदर हो जोड़ा है जोका कि मारा पानी तुछ तो यह इंदर होट सोस है थोड़ी थोड़ी था इस हूए और हमने इसके इंदर कोई सॉसिज कोई सिर्का वगारा कुछ भी एड़ नहीं करना तो हमारी हमने चिकन डिशाउट कर ली है हमारी चिकन रेड़ी हो गई है अब हम चलते हैं अपने नूडल्स की तरफ जी हाँ एक बात तुम्हें भूली गई हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा हमारी वडियोज थोड़ी लेट आती है लेकिन अच्छी आती है मक टाल दिया था यह हमारे पास डिपिट की चिली सॉस और डिपिट की सोया सॉस है जो हम इसके अंदर एड़ करेंगे हाफ टेबल हाफ टी स्पून चिली सॉस और हाफ जब तक हमारा पानी बॉयल नहीं हो जाता तब तक हम बना लेते हैं अपना सीग्रेट मसाला जी हाँ मिसके अंदर कनोर का पैखिट कर देंगे अब हम इसके अंदर एड़ करेंगे थोड़ा से रच्चिली पाउडर अगर आपको इतना स्पाइसी नहीं पसंद पाउडर की जो सीग्रेट मसाला था वह हम इसके अंदर एड़ कर देंगे अई से और यह आपने सब कुछ तब एड़ करना जब कनोर के नुडल का जो पानी है वह बहुत थोड़ा रह जाए हमने अपने चैनल में नुडल्स को और बहुत-बहुत से तरीकों से बनाम के रैस्वी अपल नुडल्स लग रहे हैं आप लोग खाएं घर में ट्राइश रूर कीजिएगा अपना ख्याल रखिएगा बहुत मसे के नुडल्स मन हैं आप जरू ट्रेकिएगा